हेलो भाई लोग, कैसन है आप सब? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे से ही होंगे और दुआ करता हूँ कि जो जहाँ हो अल्लाह पाक उनकी हर अच्छाई को सेलेक्ट करे। भाई लोग, आज मेरे चूज़ों का दूसरा हफ्ता हो गया है, यानी कि ये हमारे चौदह दिन के चूजे हो गए हैं। तो रात में बोर्डिंग तो ख़त्म कर ही दिए हैं और रात में जो है कि इन लोग को खाना पानी दे करके जो है कि बाहर से बंद कर देता हूँ। तो जो थोड़ा बहुत खा लेते हैं और भूखे रहते हैं, देख रहे हैं कितना मतलब कि आज खाना लेके जा रहे हैं तो पूरा एकदम जिधर जा रहे हैं उधर ही लोग टूट पड़ रहा है। देखिए कितना सब इकट्ठा हो गया है, तो बहुत हड़बड़ाहट होता है। हालांकि चौदह दिन के बच्चे हो गए हैं तो अब इन लोगों को लगभग पर बर्ड अठारह ग्राम से दिया देने का आज है कि आखिरी दिन है। तो आज तक भर देंगे इन लोग को अठारह ग्राम के रेट अथी से दर से, और कल से इन लोग को अब बाईस ग्राम दाना बढ़ा देना होगा, तो इन लोग का डोज अच्छा होगा। अब बाईस ग्राम देने का मतलब है कि बाईस ग्राम में आपको एक बार सुबह देना होगा और फिर एक बार शाम को देना होगा। दिख रहे हैं जिधर डब्बा लेके जिधर जा रहे हैं उधर ये लोग आ रहे हैं। देखिए इसमें जो है कि हमारा लगभग डेढ़ किलो अटता है, मतलब एक किलो पाँच सौ ग्राम अटता है। तो हमने इसको आठ सौ चूजा हैं तो आठ सौ के मुताबिक लगभग मेरा बारह डिब्बा के लमसम पर डे देना है। तो वही हिसाब से हम इन लोग को देते हैं। छः डिब्बा सुबह देते हैं और छः डिब्बा शाम को लगाते हैं। तो मेरा डोज हो जाता है। और आज जो है कि इन लोगों को गैम्बेरो का जो है कि वैक्सीन होता है वो शाम को पड़ेगा। तो दो को वैक्सीन अमूमन लगाते हैं, क्योंकि हम लोग ज़्यादा तो रखते नहीं हैं। जैसे बीस बाईस दिन में हम इन लोग को सेल कर देते हैं, पच्चीस दिन में, तो ज़्यादा तो नहीं रख पाते हैं। लेकिन हाँ, जो भी है इन लोग का वैक्सीन वगैरह देखिए देखिए एकदम भविष्य में जब हिलना है ना तो थोड़ा सा आसान से ये रखना पड़ता है। तो आप लोगों को जो हमारे नए जो किसान है भाई लोग, जो मतलब मुर्गी पालन करने का सोच रहे हैं या करना चाह रहे हैं, तो उन लोग से गुजारिश है कि आप जो है कि ज़्यादा नहीं, सौ, दो सौ, तीन सौ या ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ पहले रख करके जो है कि एक बार, दो बार, चार बार देख लीजिए, ताकि समझ में आ जाए कि इसका मार्केटिंग कैसा है और ये रखने में कैसा है। दोस्तों, कोई भी काम जो है कि मतलब इतना आसान नहीं होता है, लेकिन मुश्किल भी नहीं है। अगर आपने ठान लिया है तो मैं तो कहूँगा कि पहले आप जो है कि खूब बढ़िया इसका तहकीकात कर लें, और अगर हो जाता है आपके पास टाइम है तो आप जो है कि पहले ट्रेनिंग ले लें। और ट्रेनिंग लेने के बाद दोस्तों सबसे बड़ा विज़न क्या है कि आपको अपना चारा जो है ना अगर हो जाता है तो बहुत मेहरबानी। जैसे कि मान लीजिए अभी तो चारा खरीद रहे हैं प्री स्टार्टर, तो ये हमको लगभग अभी छियालीस रुपया का पड़ रहा है।
तो छियालीस रुपये का पड़ रहा है। अगर अपने से चारा बनाएँगे तो लगभग सैंतीस अड़तीस रुपया के पड़ता है प्री स्टार्टर। तो स्टार्टर पड़ता है तो मान लीजिए पाँच से छः रुपया क्विंटल पे बचता है, तो उतना भी कम नहीं है, ठीक ना। लेकिन लोग यहाँ सिर्फ चूजों का आश्रय रहता है कि नहीं जब मुर्गी बेचेंगे तो दो पैसा मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। मुर्गी का बिजनेस जो है कि कच्चा होता है, कब क्या होगा कोई गारंटी नहीं है। लेकिन अगर दाना का आपका मैनेजमेंट अच्छा रहेगा तो दाना में अगर पाँच से छः सौ रुपया आपका बचेगा और क्रम्स में बचेगा आपको सात आठ रुपया, और ग्रोवर बनाइएगा तो ग्रोवर में आपको पड़ेगा लगभग दस रुपया पर किलो पे बचेगा। तो मिला जुला के जो है कि हम लोग का जो है ना कि दाना का बिजनेस करना है, ना कि मुर्गी का। ये सोच करके काम करें तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। और हो सके तो छोटा वाला एक सौ आता है मिक्सर मशीन, बीस से बाईस हज़ार का मिल जाता है, उस मशीन का इस्तेमाल करें और इस मुर्गी फील्ड में आए, पहले जांच जांच लें, जानकारी ले लें, है ना। इसके बाद इसमें आए तो अल्लाह करम करेगा, बहुत ही अच्छा आप लोग जो है कि रिजल्ट देखने को मिलेगा। देखिए हमारा जो है कि चूजा है, इन लोग का आज करीब चौदहवां दिन है, वेट लगभग दो सौ ग्राम का है इन लोग का। दिखाएंगे अगले अगले वीडियो में इन लोग का वेट भी दिखाएंगे और कितना दाना खाया है वो सब कुछ दिखाएंगे। अगर हमारे चैनल पे भाई लोग कुछ जो नए हैं तो मेहरबानी करके हम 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 लोग का भी वीडियो जो है कि यदि अगर पेज पे हैं तो लाइक फॉलो कर लें और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें। जब हमारे प्रधानमंत्री कह सकते हैं कि नहीं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो हम लोग क्या चीज़ें हैं भाई लोग। देखिए और मिला जुला के ये ठीक है कि मतलब क्या बोलते हैं उसको, ये सब का सिस्टम जो है भाई, मतलब मैनेजिंग मैनेजिंग का मतलब अगर आप ध्यान रख लिए, और एक होता है बायो सिक्योरिटी, इसके बारे में भी आप कहीं कभी जिक्र करेंगे। मतलब बायो सिक्योरिटी का मतलब होता है कि मतलब आपके फार्म में कोई तीसरा नहीं आएगा, जो आप हैं बस वही रहेंगे। और दूसरा चीज़ वो सैनिटाइज़र जो आता है उसको में जो है कि वो सूती का बोरा में भिजा करके उसको उससे भिजा के पानी में घोल के उसको भिजा के रख देना है, ताकि कोई भी उस पर चढ़ के पार होगा। जब चढ़ के पार होगा तो सैनिटाइज निकलेगा, आपके चप्पल जूतों में लगेगा, वो जो है कि अंदर नहीं जाएगा। जो भी बाहर का जो कीटाणु होगा, बैक्टीरिया होगा, वो अंदर आपका नहीं जाएगा। इससे आपके फार्म में बहुत ही सुविधा होगा, बहुत ही अच्छा ग्रोथ करेगा। और इंशाल्लाह जहाँ तक भी हो सके पंद्रह से बीस दिन जो है ना, कोई भी डॉक्टर या मतलब ये नहीं बोलता है कि ये लोग का जो है कि घर का फीड खिलाएं। लेकिन हाँ, अगर बीस दिन के बाद अगर आपको रखना है तो बीस दिन के बाद आप घरेलू फ़ीड खिला सकते हैं, इनको कोई दिक्कत नहीं होगा। घरेलू फ़ीड खिलाइए और एक ठो एंटीबायोटिक और एक ठो क्या बोलते हैं, बीमरोल जो पाचक होता है, पचकी होता है, वो खिलाइए और घर का फ़ीड भी खिलाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ तक मेरा ये विचार है कि इन लोग के मक्का, सोयाबीन का अंश थोड़ा बहुत अगर नहीं मिलता है तो प्री स्टार्टर चावल, गेहूँ और बाजरा ये सब मिक्स करके जो है ना खिलाएँ, ताकि आपका जो है कि दाना का रेट जो है कि कम लगेगा। दोस्तों दाना का ही बहुत ज़्यादा रेट लगता है, हम लोग को सत्तर परसेंट खर्चा हो जाता है। कोशिश करें कि साठ परसेंट, पचास परसेंट खिला करके जो है कि मतलब हम लोग इसको वेट गेन करें, क्योंकि ज़्यादातर हमारे भाई लोग जो है कि हमारे झारखंड में गढ़वा पलामू में जो है कि या बहुत सारे फार्मर जो है कि ज़्यादातर जो है कि जो छोटे किसान हैं, एकदम छोटे किसान हैं, जो दो सौ, चार सौ, पाँच सौ रखना चाहते हैं, वे लोग मतलब क्या बोलते हैं कि मांस के पर्पज़ से ही मतलब पालन करते हैं, ठीक ना। और इन लोग का जो होता है वैक्सीन वगैरह होता है, बस जो महीना महीना होता है वो देना है और कुछ नहीं है, बस यही है, बस मिला जुला के सब ये सब है और इस सब का ध्यान देना है थोड़ा बहुत, और कुछ नहीं है। देखिए पानी कैसे उठाना है, ये कैसे उठाना है, वो कैसे करना है। भाई लोग तब तक आज के लिए बस इतना ही। जय झारखंड, जोहार।